स्पा सेंटर में नाबालिक लडिक्यों से काम कराई जाने की शिकायत मिलने के बाद चाइल्ड वेलफेर कमेटी ने पुलिस के साथ मिलकर एलडी को मोल में छापे मारी की टीम ने इस दोरान दो नाबालिक सहित पांच युगतियों को काबू किया है चापे मारी के दोरान पुलिस को देख संचालक मोके से परार बताया जा रहा है वीडियो में दिखाई दे रहा ये नजारा परिदाबाद का है जहां चाइल्ड वैलफिर कमेटी ने पुलिस के साथ मिलकर स्पा सेंटर में रेड की कमेटी के सदस से सुनिल यादव के मुताबिक उन्हें काफी समय से इस संबंध में शिकायत मिल रही थी जिसके बाद उन्होंने ये चैपे मारी कारवाई की वही रेड के बाद मोल में हडकंप मच गया चैपी मारी के दोरान संचालक मोके से फरार बताया जा रहा है बता दे की नाबालिक बच्चों से काम कराना बेहदी गंबीर अपराद है और इस पर कड़ी कारवाई की जाती है वही इस बारे में चाइल्ड वेलफेर कमिटी के सदस्य सुनी लियादव ने और क्या कहा आए ये ये भी सुनते हैं असल हमें दो-तिन दिन से सूचना मिल रही थी जो है इस पा सेंटर में कुछ नावालिक बच्चियां भी काम कर रही है तो जिसके आधार पर आज मैंने चाइड लाइन को साथ लेकर और पुलिस को साथ लेकर वहां रेड मारी तो वहां पांच स्पा सेंटर हैं जिनमें सब में चेक किया तो एक गोल्डन और एक दूसरा क्या नाम में नाम थोड़ा भूल रहा हूं उसका दो में हमें नावालिक बच्चियां मिली है उन जिनकों लेकर यहां पर आगे हैं ताने में क्या करवाई लिखित करवाई है वाकि हम पुलिस को एंडवर करके जा रहे हैं मैडिकल होगा उनका बच्च्चों का और जो सप पुलिस दर्ज करेगी जो नावालिक बच्चों से अनैतिक कार्रे करवाते हैं ये लोग चंद नोटों के लिए इन बच्चों के भविशे से ही नहीं खेलते बलकि उन्हें अपरात की दलदल में भी धखेल देते हैं ऐसे में अगर आपके आसपास यदी कोई इस तरह का का रहोता दिखाई देता है तो इसकी सूचना पुलिस को देकर एक जिम्मेवार नागरिक होने का फर्जदा गरें